Kidney fail होने के बहुत सारे लक्षण हो सकते हैं, जैसे कि आपके पैरों में सूजन आ सकती है, आपको यूरिन पास करने में तकलीफ हो सकती है या फिर आपकी पीठ वाले हिस्से में पेन हो सकता है। ये किडनी फेल होने के कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जिसे आमतौर पे kidney के खराब होने पे देखा जाता है। लेकिन इन सब के अलावा भी किडनी फेलियर में कई ऐसी स्थितियां हो सकती है जिससे kidney की कंडीशंस का पता लगाया जा सकता है और इन साइंस को देख के kidney की खराबी को समझा जा सकता है। तो चलिए आज हम आपको किडनी फेलियर के 20 ऐसे सिम्टम्स के बारे में बताएंगे जिन्हें जानकर आप अपनी kidney की खराबी का पता लगा सकते हैं। तो अगर हम kidney की खराबी में होने वाले सबसे पहले लक्षण की बात करें तो किडनी फेलियर की कंडीशन में मरीज के पैरों, आंखों और तलवे वाले हिस्सों में सूजन आ जाती है, क्योंकि जब kidney खराब हो चुकी होती है तब kidney शरीर में मौजूद वेस्ट प्रोडक्ट को फिल्टर करने में असमर्थ रहती है, जिससे धीरे धीरे शरीर में वेस्ट इकट्ठा होने लगता है और फिर यही वेस्ट हमारे पैरों, आंखों और तलवे वाले हिस्सों में जमा होने लगता है। किडनी खराबी की दूसरी लक्षण की बात की जाए तो किडनी फेलियर मरीजों को यूरिन संबंधी समस्याएं आने लगती है, जैसे कि यूरिन का बार बार होना, यूरिन का कम हो जाना, यूरिन में खून आ जाना या फिर फोमी यूरिन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। यूरिन से जुड़ी कुछ ये ऐसी समस्याएं हैं जो आमतौर पे kidney में आई खराबी के कारण हो सकते हैं। किडनी की खराबी का तीसरा लक्षण ये है कि जब किडनी खराब हो चुकी होती है तब मरीज को सांस लेने में बहुत तकलीफ होने लगती है, क्योंकि इस समय kidney ठीक तरह से काम नहीं कर पा रही होती, जिसके कारण हार्ट पे दबाव पड़ने लगता है और मरीज को सांस लेने में कठिनाई होने लगती है। चौथे लक्षण की बात की जाए तो किडनी फेल होने पे मरीज के वजन में गिरावट आने लगती है। साथ ही कई बार मरीज वजन बढ़ने की समस्या से भी जूझ सकता है। वहीं पांचवें लक्षण की बात करें तो किडनी फेल होने पे मरीज का ब्लड प्रेशर लेवल इंक्रीज हो सकता है। साथ ही उसमें हाई ब्लड शुगर और हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल की परेशानी को भी देखा जा सकता है। छठे लक्षण की बात की जाए तो किडनी की बीमारी में मरीज का शरीर कमजोर होने लगता है, जिससे उसे थकान और वीकनेस जैसी कंडीशंस का सामना करना पड़ता है। किडनी की खराबी का सातवां लक्षण ये है, जब किडनी फेल हो चुकी होती है तब मरीज की स्किन ड्राई होने लगती है, जिससे मरीज को स्किन इरिटेशन, स्किन इचिंग और स्किन ड्राइनेस जैसी परिस्थितियों से गुजरना पड़ता है। किडनी फेल होने के आठवें लक्षण की बात की जाए तो जब kidney अपने काम को ठीक तरीके से नहीं कर रही होती तब मरीज का हीमोग्लोबिन भी कम होने लगता है, जिससे मरीज को खून की कमी होने लगती है और मरीज सिर दर्द, थकान और कमजोरी जैसी समस्याओं से जूझने लगता है। किडनी फेल होने के नौवें लक्षण की बात करें तो किडनी के फेल होने पे मरीज को वॉमिटिंग की शिकायत भी हो सकती है, क्योंकि इस समय मरीज का डाइजेस्टिव सिस्टम कमजोर हो जाता है और मरीज को खाने पचाने में कठिनाई आने लगती है। अब बात करें किडनी फेल होने वाले 10वें लक्षण की, तो किडनी फेलियर की परेशानी में मरीज का क्रिएटिनिन लेवल इंक्रीज होने लगता है।
साथ ही मरीज हाई यूरिक एसिड और हाई पोटेशियम लेवल की समस्या से जूझने लगता है। तो ये है kidney failure के कुछ ऐसे लक्षण जिसे देख के आप अपनी kidney की कंडीशन का आसानी से पता लगा सकते हैं। और वक्त रहते अगर इन सिम्टम्स को पहचान लिया गया तो इससे अपनी kidney की बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो अगर आप भी kidney से रिलेटेड या फिर किसी अन्य समस्या से परेशान हैं तो हमारे आयुर्वेदिक हॉस्पिटल karma ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। karma ayurveda ने अब तक 1.5 लाख से भी अधिक मरीजों को ठीक किया है और आज वो बिना किसी परेशानी के अपना जीवन जी रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।